हेलो नमस्कार student, welcome to GK by Jyoti ma'am. Friends, जैसा कि आपको पता है कि मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर हरियाणा जीके की एमसीक्यू की फर्स्ट वीडियो डाल चुकी हूँ। आज ये सेकंड वीडियो है। इस, इससे पहले वाली वीडियो में हमने जो है फोर्टी क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया है। आज की इस वीडियो में हम लगभग फोर्टी क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। अगर आपने फर्स्ट वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो फर्स्ट वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। आज की ये हमारा सेकंड पार्ट रहेगा और मैंने प्लेलिस्ट बना दी है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो ये ढूंढने में, तो आप प्लेलिस्ट को भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। और मैं आपसे माफ़ी चाहूँगी कि मैंने आपको लगभग एक महीने से कोई भी वीडियो आपको प्रोवाइड नहीं करवाई है, उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगी क्योंकि मेरी लाइफ में कुछ प्रॉब्लम चल रही थी और कुछ मैं बीमार हो गई थी, इस वजह से आपके लिए वीडियो नहीं बना पाई थी। तो अब हम कंटिन्यू आपके लिए वीडियो बनाएंगे। और हरियाणा का जो हमारा दुर्गा शक्ति का जो गर्ल्स का एग्ज़ाम होगा और जो हमारा पटवारी ग्राम सचिव कैनाल पटवारी का एग्ज़ाम होगा, उससे पहले पहले हम हमारी हरियाणा जीके के जो ये हमारे ग्यारह सौ प्लस क्वेश्चन है इसकी सीरीज को हम कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना गवाते हुए हम आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मैं आपको पहले फोर्टी क्वेश्चन यहाँ पर कर, करवा चुकी हूँ। आज हमारा जो क्वेश्चन नंबर है वो है फोर्टी वन, ठीक है। तो ये पूछ रहा है आपसे, आकाशवाणी केंद्र रोहतक की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए, आपको ध्यान रख लेना है, जो हमारा आकाशवाणी केंद्र रोहतक है ये हरियाणा का फर्स्ट आकाशवाणी केंद्र था। सबसे पहले तो आपको यही ध्यान रख लेना है, जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा का फर्स्ट आकाशवाणी केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया था, जो कि रोहतक में स्थापित किया गया था। इसकी स्थापना पूछी हमसे, तो इसकी स्थापना हुई थी आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर को, ठीक है। अब आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए, जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में टोटल तीन आकाशवाणी केंद्र है, जो कि पहला है हमारा रोहतक में है, ये बना था आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर को। जो हमारा सेकंड आकाशवाणी के केंद्र है वो हमारा चौबीस जून उन्नीस सौ इक्यानवे को बना था, जो कि कुरुक्षेत्र में है। यहाँ पर देखिए के के आर लिखा हुआ है, इसका मतलब यहाँ पर कुरुक्षेत्र, ठीक है, ये आपको ध्यान रख लेना है। और जो हमारा थर्ड बना था वो बना था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को और ये बना था हिसार में, ठीक है। तो ये हमारे तीन आकाशवाणी केंद्र है हरियाणा में। फर्स्ट रोहतक में बना था, कब बना था? आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर को। सेकंड हमारा कुरुक्षेत्र में बना था चौबीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे को और थर्ड हमारा हिसार में बना था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को। तो यहाँ पर देखिए, आप कहने को हमारे लिए ये एक क्वेश्चन हुआ है, लेकिन हमने इस एक क्वेश्चन से टोटल तीन से चार क्वेश्चनों को कवर किया है, तो आपको ये ध्यान रख लेना, ठीक है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, हरियाणा उर्दू साहित्य अकादमी की स्थापना कब की गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये अकादमी जो होती है यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, तो आपको ध्यान रख लेना है। जो हमारा हरियाणा उर्दू साहित्य अकादमी है इसकी जो स्थापना की गई थी वो नाइनटीन एटी सिक्स में की गई थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रख लेना, ठीक है। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, वो है चंडीगढ़ का वास्तुकार ली कार्बुजियर किस देश का निवासी था? देखिए ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और बहुत बार ये पूछा गया है, तो आप, आपको इसका तो पता होगा जो हमारा चंडीगढ़ का वास्तुकार था वो कौन था? ली कार्बुजियर था। तो इसमें ये पूछा गया है कि वह किस देश का निवासी था, तो फ्रांस का निवासी था, ये इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन आपको ना एक बात ध्यान रख लेनी है, जो हमारा चंडीगढ़ है यह कब स्थापित किया गया था?
इसकी स्थापना की गई थी 2 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को, ठीक है, ये आपने ध्यान रख लेना है। और जो हमारा चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ को जवाहरलाल नेहरू के सपनों का शहर कहा जाता है। देखिए क्या होता है, 1950 में ठेका दिया जाता है, किसको दिया जाता है, मैथ्यू जोविक नाम का एक इंसान था, उसको क्या है चंडीगढ़ बनाने का ठेका दिया जाता है 1915 में। लेकिन क्या होता है, एक विमान में दुर्घटना हो जाती है और उस दुर्घटना की वजह से क्या हो जाती है, इनकी डेथ हो जाती है। जब मैथ्यू जोविक की डेथ हो जाती है उसके बाद जो ली कार्बुजियर है, जो कि फ्रांस के निवासी थे, ये क्या करते हैं, चंडीगढ़ की वास्तुकार का क्या करते हैं, वास्तु स्थापना करते हैं, ठीक है, ये आपने ध्यान रख लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रख लेना, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 है, इतिहासकार रोमिला थापर के अनुसार महाभारत कब हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, और ये भी पूछा गया। देखिए ये यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन है ना वो सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैं आज आपके लिए लाई हूँ, तो आपको ध्यान रख लेना है। जो इतिहासकार रोमिला थापर है उनके अनुसार जो महाभारत है वो 900 ईस्वी पूर्व हुई थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 45 है, हरियाणा के किस शहर को सपनों का शहर कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है ये आपने। देखिए मैं यहाँ पर आपको ना तीन क्वेश्चन कवर करवाऊंगी, वो आपने कवर करने हैं। अगर आपसे पूछे कि सपनों का शहर किसे कहा जाता है, तब तो हमारा जो आंसर होगा वो हमारा गुरुग्राम होगा, जिसको पहले गुड़गांव बोला जाता था। 2016 में मनोहर लाल खट्टर जी ने क्या कर दिया, इसका नाम गुड़गांव से गुरुग्राम कर दिया, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, सपनों का शहर बोला जाता है। अभी मैंने आपको पीछे बताया जो हमारा चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ को पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के सपनों का शहर कहा जाता है। और जो हमारा फरीदाबाद है, फरीदाबाद को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के सपनों का शहर कहा जाता है। ये तीन क्वेश्चन यहाँ पे और हमारे कवर होते हैं, ये तीनों अपने यहाँ पे अपने कवर कर लेने हैं, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46 है, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने सिरसा में 1200 बाग लगवाए? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रख लेना। देखिए अगर आपसे ये पूछे कि सिरसा में 1200 बाग किसने लगवाए, तो वो लगवाए थे फिरोज शाह तुगलक ने। लेकिन अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि दिल्ली सल्तनत का वह मुगल शासक कौन था जो कि बागवानी का शौकीन था, तो हमारा आंसर आ जाएगा बाबर, ठीक है। और सिरसा में 1200 बाग किसने लगवाए थे, वो लगवाए थे फिरोज शाह तुगलक ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रख लेना। कॉमनवेल्थ खेलों में गोल्ड मेडल प्राप्त करने वाली भारत की फर्स्ट वुमेन कौन थी, तो ये थी हमारी गीता फोगट, जो कि 2010 में इन्होंने क्या किया था, कॉमनवेल्थ जो गेम्स हुए थे उनमें क्या किया था, गोल्ड मेडल को अचीव किया था। ये भारत की फर्स्ट वीमेन है, ये आपने ध्यान रख लेना है। क्वेश्चन नंबर हम आगे बढ़ते हैं, 44 है, भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना किसने की थी? देखिए आपको एक बात ध्यान रख लेनी है, जो हमारे ये भिवानी बॉक्सिंग क्लब है इसकी जो स्थापना है वो कब की गई थी, वर्ष 2003 में की गई थी। और जो हमारा भिवानी है, भिवानी को मिनी क्यूबा कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या है, बॉक्सर हैं, इसी वजह से इसको क्या कहा जाता है, मिनी क्यूबा कहा जाता है।
और जो हमारा क्यूबा है, जो देश है, वहाँ पर भी क्या है, सबसे ज़्यादा बॉक्सर है। इसलिए जो हरियाणा का भिवानी जिला है उसको मिनी क्यूबा कहा जाता है। और इसकी स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना की थी जगदीश सिंह ने और हवा सिंह ने। देखिए अगर आपको दोनों ऑप्शन में मिल जाते हैं, जगदीश सिंह भी और हवा सिंह भी, तो आपका आंसर जगदीश सिंह ही होगा। लेकिन जगदीश सिंह के साथ मिलकर हवा सिंह भी थे, ठीक है। तो इन दोनों ने मिलकर क्या की थी, भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना की थी। और जो ये हमारे जगदीश सिंह है, ये क्या है, विजेंद्र सिंह जो है इनके कोच हैं, ठीक है, ये आपने ध्यान रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मास्टर चंदगी राम है, तो ये पूछा गया मास्टर चंदगी राम क्या है, तो ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर किसान नेता, कवि, स्वतंत्रता सेनानी या खिलाड़ी। तो जो हमारे मास्टर चंदगी राम हुए हैं, ये क्या हुए हैं, खिलाड़ी हुए हैं, जो कि रेसलिंग के बहुत बड़े खिलाड़ी हुए हैं, ये आपने ध्यान रख लेना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशहूर गायक सोनू निगम का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, ध्यान रख लेना। अगर आपसे सोनू निगम पूछ लिया जाए या फिर ऋचा शर्मा पूछ लिया जाए, इन दोनों का ही संबंध कहाँ से है, हमारे फरीदाबाद से है, ये भी आपने ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी वन, हर फिल्म अभिनेता संजय दत्त का हरियाणा में कहाँ से संबंध है? तो यहाँ पर आपसे संजय दत्त का पूछा गया है। अगर आपसे संजय दत्त का पूछ ले या फिर सुनील दत्त का पूछ ले, किसी का भी पूछ ले, इन दोनों में से, इन दोनों का संबंध कहाँ पर है, कहाँ से है? यमुनानगर से है। यमुनानगर का एक मांडोली गांव है, वहाँ से इन दोनों का संबंध है, ठीक है। ये दोनों क्या है, फादर एंड सन है, ये भी आपने ध्यान रख लेना है, संजय दत्त और सुनील दत्त, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारा, डाडम की पहाड़ियाँ हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? देखिए जो हमारी ढोसी की पहाड़ियाँ, वो हम सभी को याद है कि जो ढोसी की पहाड़ियाँ वो कहाँ पर हमारे महेंद्रगढ़ में है, जो कि कुलताजपुर गांव में है। और यहाँ पर क्या है, जो हमारी ढोसी की पहाड़ियाँ है दक्षिण हरियाणा की, देखिए मैंने ध्यान से सुनना, आपने क्या बोला है मैंने, जो हमारा दक्षिण हरियाणा है, दक्षिण हरियाणा की सर्वोच्च चोटी है यहाँ पर, जो कि छः सौ बावन मीटर है। कहाँ पर है? कुलताजपुर गांव में है और ढोसी की पहाड़ी पर है, जो कि महेंद्रगढ़ में है, ठीक है। लेकिन आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है डाडम की पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं, तो जो हमारी डाडम की पहाड़ियाँ है ये हमारी तोशाम में है और तोशाम हमारा भिवानी में आता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कपूरी की पहाड़ियाँ कहाँ पर है, तो जो हमारी कपूरी की पहाड़ियाँ वो हमारी दादरी में है और जो हमारी मोरनी की पहाड़ियाँ हैं वो पंचकुला में है। और ये भी आपने ध्यान रख लेना है, जो हमारा हरियाणा की सर्वोच्च चोटी कौन सी है, करोह है, जो कि कहाँ पर है, मोरनी की पहाड़ियों पंचकुला में है, ठीक है। ये भी आपने ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है जो क्वेश्चन नंबर हमारा फिफ्टी थ्री है, हरियाणा में विधानसभा की सीटों की संख्या बढ़ाकर नब्बे कब की गई थी? देखिए सबसे पहले आपको ध्यान रख लेना है, जो हमारा हरियाणा है फर्स्ट नवंबर 1966 को बना था। और क्या होता है 1967 में जो हमारी सीट, जब हमारा 1966 में हरियाणा बना था उस समय पर जो हमारी विधानसभा सीट थी वो कितनी थी? चौवन थी। और उन चौवन सीटों में से दस सीटें ऐसी थी जो कि रिजर्व थी, ठीक है। फिर क्या होता है, नेक्स्ट ईयर 1966 के बाद आता है 1967। 1967 में क्या कर दिया जाता है, जो हमारी चौवन सीटें थी उनको बढ़ा दिया जाता है, उनको कर दिया जाता है 81 और फिर हमारी जो रिजर्व सीट हो जाती है वो कितनी कर दी जाती है, पंद्रह कर दी जाती है, ठीक है। लेकिन एट प्रेजेंट जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में विधानसभा की हम सभी पढ़ते हैं नब्बे सीटें हैं। और यही हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि हरियाणा में विधानसभा की सीटों की संख्या बढ़ाकर नब्बे कब की गई थी, तो ये की गई थी 1977 में। और आज के समय में हमारे हरियाणा में नब्बे विधानसभा की सीटें हैं, जिनमें से सत्रह क्या हैं, रिजर्व हैं, ठीक है। ये आपने तीनों बातें ध्यान रख लेनी है। 1966 में हरियाणा का गठन होता है, उस समय पर चौवन सीटें थी टोटल और उन चौवन में से दस रिजर्व थी। फिर नेक्स्ट ईयर 1967 में क्या होता है, 81 सीटें कर दी जाती हैं, जिसमें से 15 रिजर्व कर दी जाती हैं। और फिर उसके 10 साल बाद क्या करते हैं, 1977 में नब्बे सीटें कर देते हैं, जो कि आज की कल कितनी है, सत्रह इसमें से रिजर्व है, ठीक है। यही हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है, तो ये तीनों आपने ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 54 है हमारा, सरस्वती वन संरक्षण क्षेत्र हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? देखिए अगर आपको पूछ लिया जाए सरस्वती वन संरक्षण क्षेत्र हरियाणा में कहाँ पर है, तो देखिए ये आपको ध्यान रख लेना है, ये हरियाणा के दो जिलों में है, एक कैथल में है, एक कुरुक्षेत्र में है। लेकिन हमने ज़्यादा प्रेफरेंस किसको देनी है, <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, तो हमें जो है ज़्यादा प्रेफरेंस किसको देनी है, कैथल वाले को देनी है। और कैथल वाले को इसलिए देनी है क्योंकि ये कैथल में इसका जो हिस्सा है वो ज़्यादा है, कुरुक्षेत्र में कम है, इसलिए देनी है, ठीक है। तो जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में जो सरस्वती संरक्षण क्षेत्र है, I think आप समझ गए होंगे कहाँ पर है, कैथल में है। है तो ये हमारा कुरुक्षेत्र में भी, लेकिन कुरुक्षेत्र में कम है, कैथल में ज़्यादा है। और अब आपको ये भी ध्यान रख लेना है, जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में टोटल दो वन संरक्षित क्षेत्र हैं, एक हमारा बीरबारा जो कि जींद में है और एक हमारा सरस्वती जो कि कैथल में है। और ये दोनों ही, ये भी आपको ध्यान रख लेना है कब बने थे, 2007 में बने थे, ठीक है, ये आपने ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा 55 है, हरियाणा का एकमात्र जिला जिसमें सबसे ज़्यादा वन है। देखिए आपको ध्यान रख लेना है, आपसे पूछ लिया गया है। देखिए सबसे पहले तो आपने ना ऑप्शन देखने हैं, यमुनानगर, सोनीपत, रोहतक। ना ही तो हमारे सोनीपत में है, ना ही रोहतक में है, और नन ऑफ these तो यहाँ पर होगा नहीं। तो हमारे सबसे ज़्यादा जो वन है वो कहाँ पर है, ऑप्शन के हिसाब से यमुनानगर में है। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि परसेंटेज के हिसाब से सबसे ज़्यादा वन कहाँ पर है, तो तब हमारा जो आंसर है वो बदल जाएगा और हमारा आंसर क्या हो जाएगा, पंचकूला हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा परसेंटेज के हिसाब से या फिर प्रतिशत के हिसाब से सबसे ज़्यादा वन कहाँ पर है, पंचकूला में है। और वैसे जो हमारे सबसे ज़्यादा वन है वो कहाँ पर है, हमारे यमुनानगर में है, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन सिक्स, तुर्गान ए चहलगानी की शुरुआत किसने की थी? मोस्ट इंपोर्टेंट ध्यान रख लेना। तो देखिए जो हमारे तुर्गान ए चहलगानी है इसकी जो शुरुआत है वो इल्तुतमिश द्वारा की गई थी। देखिए क्या होता है, एक बार सबसे पहले सुल्तान होता है, सुल्तान के नीचे क्या होता है, वजीर होता है, और वो वजीर क्या करता है, चालीस मंत्रियों का एक ग्रुप बनाता है जिसे क्या बोला जाता है, दल चालीसा बोला जाता है। और जो हमारी ये तुर्गान ए चहलगानी है इसको स्टार्ट किया था इल्तुतमिश ने, लेकिन इसको ख़त्म किसने किया था, बलबन ने किया था। ये भी आपने ध्यान रख लेना है। कुतुब मीनार का निर्माण किसके नाम पर हुआ? तो जो ये हमारे कुतुब मीनार है इसका निर्माण कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जी की याद में हुआ था, ठीक है। तो ये कुतुबुद्दीन ऐबक के क्या थे, गुरु थे। ये कुतुबुद्दीन ऐबक के गुरु थे जो कि हमारे काकी जी हैं, बख्तियार काकी, ये कुतुबुद्दीन ऐबक के गुरु थे। और जो कुतुब मीनार का निर्माण है किसके नाम पर हुआ है, इन्हीं के नाम पर हुआ है, ठीक है। और इससे पहले वाली जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने कुतुब मीनार से रिलेटेड सभी बातें आपको बता दी हैं, वो भी आपको ध्यान रख लेनी है। मंजी साहिब गुरुद्वारा हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? ये भी ना एक जो हमारा है ना डिस्प्यूटेड क्वेश्चन बना रहता है, तो सबसे पहले आपको ध्यान रख लेना है। ऑप्शन के हिसाब से हमें ना यहाँ पर आंसर को लगाना होता है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मंजी साहिब गुरुद्वारा कहाँ पर है, और देखिए हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, कैथल, झज्जर, फतेहाबाद, रेवाड़ी। तो कैथल यहाँ पर दिया गया है, तो जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, यानी कि कैथल। लेकिन आपको ध्यान रख लेना है जो मंजी साहिब गुरुद्वारा है, अगर यहाँ पर अम्बाला दे रखा होता ऑप्शन में तो हम अम्बाला टिक करके आते, क्योंकि हमें सबसे पहले जो प्रेफरेंस है वो अम्बाला वाले को देनी है, सेकंड जो प्रेफरेंस है हमें कैथल वाले को देनी है, और थर्ड नंबर पर हमें रोहतक वाले को देनी है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। देखिए हमने यहाँ पर अम्बाला इसलिए नहीं बोला क्योंकि यहाँ पर क्या है ऑप्शन में अम्बाला था ही नहीं, कैथल ऑप्शन में था, तो इसलिए हमने कैथल बोला है, ठीक है। अब हम देखिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है हमारा, कौन से सिख गुरु स्वयं को सच्चा बादशाह के नाम से पुकारते तो थे? तो ये हमारे गुरु हरगोविंद सिंह है, जो कि स्वयं को क्या है गुरु सच्चा बादशाह के नाम से पुकारते थे। हरियाणा के किस जिले में मोर एवं चिंकारा प्रजनन केंद्र है? तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अगर आपसे पूछे मोर एवं चिंकारा प्रजनन केंद्र कहाँ पर है, तो ये हमारा रेवाड़ी के जबुआ गांव में है। लेकिन अगर आपसे पूछे चिंकारा प्रजनन केंद्र कहाँ पर है, तो ये हमारा भिवानी में है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है हमारा, भारत के चौबीसवें army chief general V K Singh का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? मोस्ट इंपोर्टेंट ध्यान रख लेना। तो देखिए जो हमारे वी के सिंह हैं इनका जो संबंध है वो भिवानी के बापोड़ा गांव से है। और जो हमारे दलबीर सिंह सिहाग है जो कि आर्मी चीफ हैं छब्बीसवें नंबर के, इनका जो संबंध है वो झज्जर के बिसान गांव से है। और जो हमारे सुनील लांबा हैं जो कि एक्स नेवी चीफ हैं, इनका जो संबंध है वो हमारे पलवल से है। ये तीनों आपको ध्यान रख लेने हैं।
अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा question number sixty two, Haryana Swand Patrika का संबंध किस विभाग से है? तो देखिए जो ऑप्शन के हिसाब से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, जिसको अगर इसका आंसर ना भी पता हो वो तो भी कर सकता है। देखिए स्वांद का मतलब क्या होता है? कम्युनिकेशन, आपस में बातचीतें करना, ठीक है। तो कृषि से रिलेटेड तो इसमें कुछ होगा नहीं, ना ही उद्योग से रिलेटेड होगा, ना ही साहित्य अकादमी से रिलेटेड होगा। तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन बच जाता है हमारा, ऑप्शन बी, सूचना एवं लोक संपर्क। तो जो हमारा हरियाणा स्वांद पत्रिका का संबंध है वो किससे है? सूचना एवं लोक संपर्क से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस दिल्ली सल्तनत के सुल्तान को जोधपुर अभिलेख में देवता के समान माना गया है? तो ये हमारे अलाउद्दीन खिलजी है, इनको माना गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए आपने ना ध्यान रख लेना है, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है हमारा, सम्राट अशोक का टोपरा स्तंभ मूल रूप से हरियाणा के किस स्थान पर था? तो देखिए जो हमारा टोपरा स्तंभ है ये मूल रूप से यमुनानगर में था, लेकिन क्या होता है यमुनानगर से अंबाला को अलग कर दिया जाता है, और जब अंबाला को अलग किया जाता है तो ये एट प्रेजेंट किसमें आ जाता है? अंबाला में आ जाता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रख लेना है सम्राट अशोक के सात स्तंभ थे, जिनमें से दो टोपरा मेरठ स्तंभ अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली ले गया था, और भारत का सबसे बड़ा अशोक चक्र, देखिए जो ये हमारा जो अलाउद्दीन खिलजी था जो दिल्ली ले गया था, तो फिर जो यमुनानगर के या फिर जो अम्बाला के लोग थे उन्होंने बोला कि हमें ऐसा ही स्तंभ चाहिए टोपरा जैसा, तो इन्होंने क्या किया, यहाँ पर है ना अशोक चक्र स्थापित करवा दिया, और ये भारत का सबसे बड़ा अशोक चक्र है जो कि कहाँ पर है? टोपरा कला गांव यमुनानगर में है, और यह कितने फीट का है? तीस फीट ऊंचा है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? देखिए जो मैं अपनी भी जो भी वीडियो बनाऊंगी उसमें मैं ना एक या फिर दो जो है डेट से रिलेटेड या फिर डे से रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर डालूंगी। पहले वाली वीडियो में भी मैंने लगभग दो क्वेश्चनों को डाला है, और इस वीडियो में भी मैंने ये क्वेश्चन डाला है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको ध्यान रख लेना है। जो हमारा वर्ल्ड हिंदी डे है वो दस जनवरी को मनाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वाद्य यंत्र तबला व सितार का आविष्कार किसने किया था? ये सभी को पता है, तो आपको ध्यान रख लेना है। जो हमारा वाद्य यंत्र तबला है और जो हमारा सितार है, इसका जो आविष्कार है वो किन्होंने किया था? तो ये अमीर खुसरो जी ने किया था, ठीक है। और इन्होंने जो खड़ी बोली होती है हमारी, इसके विकास में भी क्या है अहम भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हास्य कवि सुरेंद्र शर्मा का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? तो जो इनका संबंध है वो नांगल चौधरी गांव महेंद्रगढ़ से है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है, हरियाणा के किस जिले में सबसे अधिक सरसों का उत्पादन होता है? तो ये हमारा पहले शायद से रोहतक से, रोहतक में होता था, लेकिन अब कहाँ पर होता है? हमारा महेंद्रगढ़ में होता है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है, हरियाणा में सबसे अधिक सरसों का उत्पादन महेंद्रगढ़ में होता है, ना कि रोहतक में, ठीक है। हरियाणा में लियाकत अली खान की जन्मभूमि किसे कहा जाता है? तो देखिए जो आपको ध्यान रख लेना है, जो लियाकत अली खान थे ये पाकिस्तान के फर्स्ट प्रधानमंत्री थे और इसकी जन्मभूमि किसे कहा जाता है? करनाल को कहा जाता है और करनाल को कल्पना चावला की जन्मभूमि भी कहा जाता है। देखिए कल्पना चावला से रिलेटेड अगर आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछे तो हमारा आंसर क्या होगा? करनाल होगा। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कल्पना चावला तारामंडल कहाँ पर है, अगर आपसे तारामंडल पूछ लिया जाए तो जो हमारा तारामंडल है वो कहाँ पर है? हमारे कुरुक्षेत्र में है और बाकी की जो भी चीज़ें हैं कल्पना चावला से रिलेटेड वो हमारी करनाल में है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट है हमारा कन्नौज को किसने विकसित किया था? तो कन्नौज को जो राजा हर्षवर्धन जी हैं उन्होंने विकसित किया था। राजा हर्षवर्धन जी की क्या है, दो कैपिटल थी, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। हरियाणा में पहाड़ों की रानी किसे कहा जाता है? तो पहाड़ों की रानी हमारी मोरनी की पहाड़ी है जो उसे कहा जाता है, और जो हमारी मोरनी की पहाड़ी है वो पंचकुला में है, ये भी आपने ध्यान रख लेना है। और जो मोरनी की पहाड़ी है वहाँ पर हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी है जो कि करो है, ये भी आपने ध्यान रख लेना है, ठीक है। निम्न में से कौन सी चंद्रबरदाई की रचना है? तो जो चंद्रबरदाई है ये पृथ्वीराज चौहान के क्या थे, दरबारी कवि थे। तो इन्होंने क्या लिखी थी, चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो नामक एक बुक लिखी थी, तो यही इनकी रचना है, ठीक है। हरियाणा में सबसे ज़्यादा गंधक यानी कि सल्फर कहाँ पर पाया जाता है? तो जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में सबसे ज़्यादा गंधक कहाँ पर पाया जाता है? पानीपत में पाया जाता है। भारत में सबसे ज़्यादा खुम्बी का उत्पादन कहाँ पर होता है? तो देखिए जो हमारा भारत है, भारत में भारत में सबसे ज़्यादा खुम्बी का उत्पादन आपसे पूछा गया तो भारत में सबसे ज़्यादा खुम्बी का उत्पादन सोनीपत के खुबड़ू गांव में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, हरियाणा का तूफान किसे कहा जाता है? तो जो हमारा हरियाणा का तूफान है वो कपिल देव को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स है, फिल्म एक्टर जगत जाखड़ का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? तो जो जगत जाखड़ जी है हमारे, इनका जो संबंध है सुनरेटी गांव झज्जर से है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बनता है हमारा, बहुत बार प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में पूछा गया है, ये भी आपने ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिलने वाला पत्थर या फिर डांसिंग स्टोन हरियाणा के किस जिले में है? तो जो हमारा हिलने वाला पत्थर है ये हरियाणा के चरखी दादरी जिले के कलियाना गांव में है, ठीक है। और ये आपने ध्यान रख लेना है, ये येलो रंग का है, इसलिए इसे पीला पत्थर भी कहा जाता है, हिलने वाला पत्थर भी कहा जाता है, डांसिंग स्टोन भी कहा जाता है, कंपिंग स्टोन भी कहा जाता है इसको, ठीक है। ये सब भी इसके इसी के नाम है, ये आपने ध्यान रख लेना है कहाँ पर है। चरखी दादरी में कलियाना नामक गांव है, वहाँ पर है। और ये ये भी आपको ध्यान रख लेना है, ये पूरे वर्ल्ड में सिर्फ तीन ही जगहों पर मिलता है। एक मिलता है हमारा यूएसए में, एक मिलता है हमारा ब्राज़ील में और एक मिलता है इंडिया हरियाणा चरखी दादरी कलियाना गांव में, ठीक है। ये आपने ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए हम क्या सोचते हैं, हम ये सोचते हैं कि जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा का जो फर्स्ट यूनिवर्सिटी है वो कौन सी, सॉरी जो हमारी सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है वो कौन सी है? कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी है। लेकिन आपको ध्यान रख लेना है, जो हमारी फर्स्ट यूनिवर्सिटी है हरियाणा की वो कुरुक्षेत्र हो सकती है, लेकिन जो हमारे हरियाणा की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है वो कौन सी है? चौधरी चरण सिंह एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, जो कि कहाँ पर है? हिसार में है, ठीक है। ये 1917 में बनी थी, 1970 में, ठीक है। देखो ऐसे लिखा जाएगा, 1970 बोला है मैंने, ना कि 1917, ठीक है। तो ये 1970 में बनी थी। ये हरियाणा की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, चौधरी चरण सिंह एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, जो कि हिसार में है, ठीक है। तो आज हम सिर्फ 78 क्वेश्चनों को ही करते हैं। लगभग हमने आज की वीडियो में 38 क्वेश्चनों को कंप्लीट कर लिया है और 40 मैंने पहले करवा दिए थे। तो ये हमारी आज की सेकेंड वीडियो है। और जो हमारी दुर्गा शक्ति का एग्जाम होगा उससे पहले पहले हम 1100 क्वेश्चनों को कंप्लीट कर लेंगे बहुत अच्छे तरीक़ों से। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर ज़रूर करना। और अगर आपको ये मेरे हैंड रिटन नोट्स चाहिए पीडीएफ की फॉर्म में, लगभग 1100 क्वेश्चन है विद फुल एक्सप्लेनेशन। ये तो अभी आपके लिए डेमो है, इसलिए यहाँ पर इजी से क्वेश्चन रखे गए हैं। यहाँ पर मैंने टॉपिक वाइज भी यहाँ पर क्वेश्चन रखे हैं। तो अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप मुझे मेरी टेलीग्राम आईडी जाटनी तीन एक नौ नौ पर मैसेज कर सकते हैं। देखिए ऐसे लिखेगा लिखिएगा आप जाटनी तीन एक नौ नौ, ये मेरी आईडी है टेलीग्राम पर। अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप मुझे यहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।